नमस्कार दोस्तों, dharmik chamatkar में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको एक हनुमान जी के ऐसे मंदिर के बारे में बताने वाले हैं जहां पर हनुमान जी का कर्जदार है पूरा गांव। आइए जानते हैं डिटेल्स में। यूं तो ईश्वर की मेहरबानी से पूरी दुनिया चल रही है, ये इस दुनिया पर भगवान का सबसे बड़ा कर्ज है, लेकिन हम यहाँ एक ऐसे कर्ज की बात कर रहे हैं जो रुपयों का है। मध्य प्रदेश के रतलाम के एक गांव के लगभग सभी निवासियों ने भगवान हनुमान जी से पैसों का कर्ज ले रखा है। सभी भगवान हनुमान जी के कर्जदार हैं और सभी कर्जदार बाकायदा भगवान हनुमान जी को सालाना ब्याज भी देते हैं। लगभग ढाई हजार की आबादी वाला यह गांव है बिबडोद। रतलाम से छः किलोमीटर दूर इस गांव में है भगवान शिव हनुमान मंदिर और पूरा गांव ही इस मंदिर में स्थापित भगवान हनुमान जी से के रुपयों से कर्ज लेता है। भगवान हनुमान जी से गांव के लोगों का कर्ज लेने का ये सिलसिला लगभग 35 साल पहले शुरू हुआ था, जो आज भी जारी है। 35 साल पहले शिवरात्रि पर इस मंदिर पर एक यज्ञ का आयोजन शुरू हुआ था। यज्ञ के लिए राशि गांव के लोगों ने ही एकत्रित करके दी थी। तब आज जैसा भव्य मंदिर नहीं था, एक छोटा सा ओटला था और उसी ओटले पर भगवान हनुमान जी की प्रतिमा स्थापित थी। इस यज्ञ में जितना खर्च होता है उसके बाद बच जाने वाली राशि का किस उपयोग में लिया जाए, यह आयोजन समिति तय नहीं कर पा रही थी। तभी एक सुझाव आया कि बची हुई राशि गांव के ज़रूरतमंद लोगों को कर्ज के रूप में दी जाएगी और उनसे सालाना ब्याज ले लिया जाएगा। इस सुझाव पर अमल के लिए मंदिर में ग्रामीणों की एक समिति बनी और यही समिति यज्ञ के बाद बची हुई राशि को लोगों को कर्ज के रूप में देकर उनसे ब्याज वसूलने लगी। ब्याज की राशि का उपयोग मंदिर समिति द्वारा मंदिर निर्माण में लिया गया और आज ब्याज की राशि से ही भव्य शिव हनुमान मंदिर खड़ा है। तब से आज तक भगवान हनुमान जी से गांव के लगभग हर परिवार ने कर्जा लिया है। समिति द्वारा कर्ज की भी सीमा तय की गई है। सबसे कमजोर व्यक्ति को 1500, मध्यम वर्गीय को 2000 और अमीर को 3000 की राशि कर्ज के रूप में दी जाती है। सालाना 2% ब्याज लगता है। ग्रामीणों का मानना है कि वो कोई भी काम या आयोजन भगवान हनुमान जी से कर्ज लेकर ही करते हैं। इसके पीछे ग्रामीणों की सोच है कि जिस काम के लिए कर्ज लिया है वो काम हनुमान जी की कृपा से सफल होता है। इसी सोच के कारण गांव में किसी के यहाँ शादी हो या अन्य कोई कार्य, सबसे पहले उस काम के लिए राशि भगवान हनुमान जी से ही लेते हैं। जो भी राशि दी जाती है बाकायदा उसको नोट पर लिखवाया जाता है। कर्जदार को साल भर में कर्ज चुकाना जरूरी नहीं है, लेकिन उसका ब्याज साल भर में एक बार होली पर जमा कराया जाता है। गरीब के अलावा गांव के संपन्न लोग भी इस हनुमान मंदिर से कर्ज लेते हैं।
कर्ज लेने वाले गांव के ही निवासी बंसीलाल ने बताया था कि 20 साल पहले तीन हजार रुपये कर्ज लिया था। मैं खेती करता था, कर्ज कभी भी चुका देता, लेकिन इस मान्यता से के मुताबिक इस कर्ज से बरकत होती है, इसलिए नहीं चुकाया। कर्ज के ब्याज का पैसा जन सहयोग में लगता है, गांव वालों को लाभ मिलता है। इस कर्जे से घर में बरकत और सुख शांति रहती है। गांव के हनुमान मंदिर के पंडित जी ने बताया कि मुझे यहाँ काम करते हुए 25 साल हो गए हैं। इसके पहले मेरे पूर्वज पूजा करते थे। पहले यहाँ एक चबूतरा हुआ करता था, लेकिन आज प्रभु की कृपा से भव्य मंदिर है। हर साल शिवरात्रि पर यज्ञ होता है। यज्ञ के आयोजन के लिए एकत्रित राशि में से राशि बचने पर कर्ज के रूप में दी जाती है, जिसके ब्याज से मंदिर निर्माण हुआ। यहाँ भगवान हनुमान जी का चमत्कार यह है कि कोरोना गांव में फैला तो यहाँ विशेष पूजा की गई। इस पूजा के बाद गांव में कोरोना काबू में भी आ गया था। गांव के लोग अपने घर में किसी भी मांगलिक काम करते हैं तो सबसे पहले यहीं से शुरुआत करते हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा ये गांव हनुमान जी का कर्जदार क्यों है।